बाबा नानक शाफ फकीर, हिंदू का गुरू, मुसल्मान का पीर नमस्कार अधाव सबस्रिया काल गुरु नानक पाथ्षा समूची मानवता के सांजे गुरू जिनोंने तीन सिधान्त बक्षे किर्थ करो, नाम जपो और वंड चको अर्थार्त, मेहनत की कमाई, एक इश्वर की अराधना और मिल बाट कर खाना मनीश्यों ने इसे त्री रतन सिधान्त की संग्या दी मैंने इस पर एक मौलिक रचना, छोटी सी कवीता लिखने का प्रियास किया जिसको मैंने टाइटल ही दिया है त्री रतन सिधान्त किर्थ करो नाम जपो और मिल बाट कर खाते जाओ गुर नानक जी ने बक्षा त्री रतन सिधान्त मन वचन करम से अमल में लाते जाओ रहमते इश्वर की आठो पहर बरस्ती गुर दर्शाई मार्ग पर चल कर जोली अपनी अपनी भरवाते जाओ रहमते इश्वर की आठो पहर बरस्ती गुर दर्शाई मार्ग पर जल कर जोली अपनी अपनी भरवाते जाओ मेनत से करो खूब कमाई हिर्दे में रखो सदा सचाई एक इश्वर का नाम सदा जपना हक किसी का भूल कर मत रखना सच हक की जो करो कमाई मिल बांट कर जब जाए खाई घर में बरकते ही बरकते आई खजाने रहेंगे तब सदा भरपूर इश्वर नहीं है किसी से दूर सब में उस एक की जोत पैचानो जब एक पिता की हैं हम सब संतान क्यों करते हो जातिकत अभिमान जूठी माया का कभी गुमान मत करना पाप की कमाई से कभी तिजोरियां मत भरना जो भी मिले उसे प्रभू का परशाद मान कर जर्रे जर्रे में उसकी जोत को पैचान कर पूरण सत्गुर पर हर पल भरोसा रखना पाखंडे साधूं से हमेशा ही बचना गुर्णानक देवजी का तिरी रतन सिधांत अपनाना लोग पर लोग अपना सफल बनाना शुक्रिया तेंग्यू